तो एक तरफ जहां प्रधानमंत्री मोदी हरियाणा में सियासी हुंकार भरेंगे, तो महाराष्ट्र के चुनाव में कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपनी पूरी ताकत झोंक कर निकल चुके हैं। बता दें कि राहुल गांधी महाराष्ट्र में आज दो रैलियों को संबोधित करने वाले हैं। यवतमाल जिले के वानी में शासकीय मैदान में राहुल पहली rally को संबोधित करेंगे और इसी के बाद वर्धा जिले के आरवी में अपनी दूसरी rally को संबोधित किया जाएगा। तो महाराष्ट्र में भी 21 अक्टूबर को वोटिंग होनी है, जिसके नतीजे 24 अक्टूबर को आएंगे और इसी के लिए तमाम पार्टियों ने रस्साकशी शुरू कर दी है, प्रचार प्रसार यहां पर शुरू कर दिया है और इसी के बाद धुआंधार यहां पर प्रचार प्रसार किया जा रहा है, जिसके बाद तमाम दिग्गज नेता, चाहे वो हरियाणा का रण हो चाहे फिर वो महाराष्ट्र का, सभी इस चुनावी मैदान में नजर आ रहे हैं। तो महाराष्ट्र में आपको बता दें कि विधानसभा की 288 सीटें हैं और सभी पार्टियां यहां पर बहुमत के साथ जीत का दावा कर रही हैं। देखना यह होगा कि 24 अक्टूबर को जब नतीजे सामने आएंगे तो ये पता चल जाएगा कि आखिरकार जनता किसे चाहती है, किसे यहां पर जीत दिलाती है। तो एक तरफ हरियाणा के रण में जहां प्रधानमंत्री मोदी आज होंगे, तो वहीं महाराष्ट्र में दो रैलियों को राहुल गांधी संबोधित करते हुए नजर आएंगे। तो एक बार फिर से महाराष्ट्र के चुनावी रण में है राहुल गांधी। आपको बता दें कि इससे पहले भी तीन रैलियों को राहुल गांधी ने संबोधित किया था और अपनी पार्टी के पक्ष में माहौल बनाने की कोशिश की थी। इसके साथ ही बताया था कि एनसीपी और कांग्रेस का जो गठबंधन है वो कितना मजबूत है। वहीं शिवसेना और बीजेपी के गठबंधन पर जमकर वार किया था और कहा था कहीं ना कहीं अभी से मनमुटाव यहां पर दिख रहे हैं, तो ऐसे में सरकार बनने के बाद जनता का क्या हाल होगा। तो अब हुंकार भरते हुए राहुल गांधी एक बार फिर से महाराष्ट्र के चुनावी रण में आज नजर आएंगे, जहां पर दो रैलियों को राहुल गांधी संबोधित करेंगे। तो वर्धा जिले के आरवी में राहुल गांधी की चुनावी जनसभा यहां पर होगी और देखा जाए तो जिन दोनों जगहों को सेलेक्ट किया गया है राहुल गांधी के इस चुनावी rally के लिए, वो काफी अपने आप में महत्वपूर्ण है और इसी के मद्देनजर कांग्रेस को ज्यादा से ज्यादा यहां पर सीटें मिल पाए, जीत पाए, इसी के मद्देनजर इसी रणनीति को यहां पर तैयार किया गया है।